दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल दीप टेक्निकल नॉलेज में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी एक OnePlus मोबाइल यूज़र्स हैं और आपको भी 5G network use करने में अपने फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम आ रही है तो मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप आसानी से 5G network को यूज़ कर पाएंगे। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, वहां पे मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊंगा, वही आपको करनी है और आप भी अपने OnePlus के मोबाइल में आसानी से 5G network को यूज़ कर पाएंगे।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। जैसे ही हम सेटिंग्स में एंटर करते हैं तो इस तरीके से आपको यूज़र इंटरफेस देखने के लिए दोस्तों मिल जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डेवलपर ऑप्शन ऑन करना होगा। अगर आपका ऑन है पहले से तो कोई दिक्कत नहीं है, जिनका ऑन नहीं है उनको हम बता देते हैं। तो सबसे नीचे आने के बाद दोस्तों आपको अबाउट डिवाइस का ये वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे एक वर्जन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऊपर ही आपको एक बिल्ड नंबर ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको दोस्तों सेवन टाइम क्लिक करना है और आपका जो है यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा डेवलपर मोड। तो आपने जो भी सिक्योरिटी अपने फ़ोन में लगाई है वो आपको यहाँ पे एंटर करनी होगी। तो यहाँ पे हमारा डेवलपर मोड ऑन हो चुका है। अब हम वापस से ऊपर जाएंगे। ऊपर जाने के बाद सर्च बार में हम सर्च करेंगे D E V E L। तो दोस्तों जैसे ही आप इतना सर्च करते हैं तो ऊपर आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको सिंपली नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको नेटवर्किंग का ऑप्शन दोस्तों देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपका 5G SIM one जैसे कि अभी अगर आपका ऑफ है तो आप इसे ऑन कर लेंगे। और इसके बाद आपको नीचे ही एक और ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं 5G network mode, ये वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलेगा और एक ऑप्शन मिलेगा आपको एन एस ए मोड और तीसरा मोड आपको मिलेगा दोस्तों N S A plus S A mode. तो यहाँ पे आपको दोस्तों आपको N S A plus S A mode select करना होगा, क्योंकि दोस्तों ये दोनों मोड यहाँ पे आपके यूज़ होंगे। दोनों मोड का मतलब ये होता है, एक होता है नॉन स्टैंड अलोन नेटवर्क और एक होता है स्टैंड अलोन नेटवर्क। यानी कि नॉन स्टैंड अलोन नेटवर्क ये होता है दोस्तों, जैसे कि आपके जो पहले five G ओ सॉरी फोर जी के जो नेटवर्क थे उसी पे आपको अपग्रेड करके फाइव जी की नेटवर्क दिए जाएंगे। और स्टैंड अलोन का मतलब ये होता है कि आपको अलग से फाइव जी के नेटवर्क लगा के उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा आपको सर्विस। तो दोस्तों आपको यहाँ पे दोनों वाले पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आप वापस से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन को दोबारा से रीस्टार्ट करना है और आप भी अपना फाइव जी यूज़ कर पाएंगे। आप चाहें तो हमारा ऊपर स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, जो हमारा नेटवर्क आ रहा है वो अभी फाइव जी का ही यूज़ हो रहा है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।